नमस्कार दोस्तों, मैं आपका dubuddy स्मित कुमार स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल dubuddy पे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं obc certificate को लेकर के, और मैं चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर उनमें से एक भी पॉइंट आपकी obc certificate में मिसिंग है तो आपका एडमिशन du में ओबीसी बेसिस पे नहीं होगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। उसके साथ साथ इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको स्टेट obc certificate और Central OBC certificate में डिफरेंस बताने वाला हूं डेमो दिखा करके। मतलब मैं आपको दिखा दूंगा ताकि आपको समझ आ जाए कि क्या डिफरेंस होता है इन दोनों में। सो आप एक बार पूरा ध्यान से देखें इस वीडियो को और ये पॉइंट्स को आप अपनी obc certificate के साथ मैच कर लें, क्या आपकी obc certificate इन चारों पॉइंट्स को फॉलो करती है या नहीं करती। सो ध्यान से देखें, अगर आपने obc certificate बनवा ली है तो मैच कर लें, नहीं बनवाई है तो आप अभी अप्लाई कर दें और अप्लाई करते टाइम इन सब पॉइंट्स का ध्यान रखें। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट आप ध्यान रखेंगे कि जो आपकी obc certificate है वो Central OBC certificate है, स्टेट obc certificate नहीं चलेगी DU में। मतलब काफ़ी लोग स्टेट obc certificate को मतलब अप्लाई कर देते हैं तो उनका फॉर्म जब आप अप्लाई करेंगे उस टाइम पे रिजेक्ट नहीं होगा, आपका फॉर्म रिजेक्ट होता है जब आपकी कट ऑफ्स आ जाती हैं और उसके बाद आप पर्टिकुलर कॉलेजेस के लिए अप्लाई करते हैं, उस टाइम आपका फॉर्म कॉलेज की तरफ से रिजेक्ट हो जाता है। तो आप इसका ध्यान रखेंगे कि Central OBC certificate आप अप्लाई कर रहे हैं DU के फॉर्म में। सेकंड, आपको जो फॉर्मेट है वो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, इस फॉर्मेट में आपकी obc certificate होनी चाहिए। आप इसको एक बार ध्यान से देख लें, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। थर्ड पॉइंट आप ध्यान रखेंगे कि आपकी obc certificate में एनसीएल मेंशन्ड है कि नॉन क्रीमी लेयर मेंशन्ड है। और fourth point non creamy layer से ही रिलेटेड है कि जो एनसीएल है वो ईयर 2020-21 के लिए होना चाहिए और उसके साथ साथ आपकी जो डेट ऑफ इशू है वो थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2021 के बाद या 31 मार्च 2021 की होनी चाहिए। मतलब न्यूली अपडेटेड आपकी एनसीएल जो सर्टिफिकेट है जो ओबीसी के साथ ही आती है। मतलब मोटा मोटी बात बताएं तो ओबीसी की सर्टिफिकेट 31 मार्च 2021 के बाद बनी होनी चाहिए। आप इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर इनमें से एक भी पॉइंट आपकी obc certificate में मिसिंग है तो DU का फॉर्म आप अप्लाई करेंगे उस टाइम तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन जब आप पर्टिकुलरली कॉलेज में अप्लाई करेंगे कट ऑफ्स आने के बाद, उस टाइम आपका फॉर्म कॉलेज रिजेक्ट कर देगा या फिर आपको फिर से बोलेगा कि विद इन टेन टू फोर्टीन डेज आप अपनी सर्टिफिकेट दीजिए नई बनवा के अपडेटेड। तो उस टाइम इतना जल्दी जल्दी में बनवाना पॉसिबल नहीं होता क्योंकि कहीं लॉकडाउन लगा होगा, कहीं मतलब कुछ और दिक्कत, इलेक्शंस वगैरह थे लास्ट टाइम, तो काफ़ी लोगों को इसको लेकर के दिक्कत आई थी। सो आप इन चीज़ों का ध्यान रखें अपनी obc certificate में।
और मैं आपको अभी स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ कि जो स्टेट की obc certificate है वो कैसी दिखती है। इसमें क्लियरली मेंशन्ड है कि अंडर स्टेट ओबीसी लिस्ट। और दूसरी अभी जो आपको स्क्रीन पे दिख रही है वो Central OBC certificate है। इसमें मतलब ये सेंटर के रिजोल्यूशंस के अंडर अंडर कुछ ऐसे करके है। तो आप ध्यान रखेंगे कि आपकी सर्टिफिकेट कुछ ऐसी दिखती है जो सेकंड वाली मैं दिखा रहा हूँ, ये सब चीज़ें उसमें मेंशन होनी चाहिए। अगर आपने सर्टिफिकेट बनवा लिया तो बहुत अच्छा है, ये सब पॉइंट्स मैच करते हैं तो मतलब द बेस्ट है। अगर नहीं करते तो आप रिन्यू करवा लें अपनी सर्टिफिकेट, नहीं बनवाई है तो आप अप्लाई कर दें। अगर इससे रिलेटेड या DU से रिलेटेड कोई भी डाउट है आप मुझसे नीचे दी गई इंस्टाग्राम्स की लिंक पे पूछ सकते हैं। I am there to help you. Thank you.